हेलो गाइज WWE में स्टेफिने मेक्मेर나 एक बहुत ही पॉपुलर फिमेल सूपरस्टर है और वो कमपने के मालिक की बेटी वी है और स्टेफिने बहुत लंबय समाय से रिसलिंग में काम कर रही है और उसलेन बहुत सरे मोवंं Mits ऐसे देखने को मिलें जो की बहुत इंबरेसिंग था सबी ओडियेंस के लिए और इसलिए आज की इस वीडियो में आप लोग देखेंगे कुछ वैसी मोमेंट्स के बारे में तो देर की जवात की शुरू करते हैं गाइस बहुत सल पहले रोकी एक एक पीसोर में वहते एक प्रोमो स्टोन कोल स्टीफ ऑस्टिन और स्टेफिनी मैकमैन के बीच पहले रिंग में आये स्टोन कोल स्टीफ ऑस्टिन और बाद में आये स्टेफिनी मैकमैन और स्टेफिनी एक रेड़ ड्रेस पहन के रिंग में आ स्टीफ ऑस्टिन उस बकसे को स्टेफिनी से ले लिया लेकिन जब उन्होंने ऐसा किया तब उस बॉक्स के साथ साथ स्टेफिनी की कप्रा भी आ गई और सब्योडेंस बहुत ही चौक गए थे और इस्पेशली स्टेफिनी मेकमैन और वो सब के सामने एंबरेस हो गई और उब जानते ही है और इसलिए एक पर समेख डावन की बैके स्कीच में एक प्रमो देखने को मिली कार टैंगेल catchy। स्टेफीनी मैंकमंई के बीच और इस प्रोमो में कार टैंगेल स्टेफीनी के साथ सोध मौनिक होने की और क्योंके स्टेफीनी ने बहुत ही भावोग हो गये थे और कार्ट एंगल के माया जाल में डूप लगाए तो कार्ट बहुत चालाग आदमी है गाइस गाइस एक बार रौकी एक एपीशोट में हुआ था एक मैच अलबार्ट और टेस्ट वर्सेस कार्ट एंगल के बीच और उस फाइट में लेकिन गल्ति से टीपेल एच अटाक किया स्टेफिनी को और स्टेफिनी रिंग में बैठ गयी थी और इसके बाद मौके पे फाइदा लेने के लिए कार्ट एंगल स्टेफिनी के पास चले गए उनके साथ मीठी मीठी बात काने के कोशिश की और तब यह चीज देख लिया स्टेफिनी के हस्बेंट ट्रुपिल एज और इसके बद इननों के बीच फाइट शुरू हो गई लेकिन स्टेफिनी इन दोनों को छोड़ने की कोशिश करने लगे लेकिन एक बड़ फिर से ट्रुपिल एज ने गलती से अटक किया स्टेफिनी के उपर और स्टेफिनी रिंग में गिर गई और गुस्से में के कार्ट अटक किया ट्रुपिल एज को लेकिन एक बड़ फिर से ट्रुपिल एज स्टेफिनी के उपर गिर गए लेकिन कहाने अभी भी खातम ने हुई क्योंकि इसके बाद जब स्टेफिनी रिंग सेट पर खरी थी तब जएसे ट्रुपिल एज कार्ट को अटक किया कार्ट जाके धक्का दिया स्टेफिनी को और एको फिर से स्टेफिनी रिंग के नीचे गिर गई और गाईस एज दक्त के आज की ये वीडियो अगर फ़सने तो लाइक, कॉमेंट, सस्क्रेब जरूर कीजिए थेंक्स पर वाचिंग, विल देव अगले वीडियो पे